है गेंग स्टाय मुंड़ा शाडगान रखता ठाच तो गोड़ी जेड़ा तेनु तकता तेड़ा कम महकरा मर जानी ये इंडर्स्ट्रीच कोई भी नी कर सकता तो कैसे हैं आप लोग चलिए शुरू करते एक नई वीडियो तो आज हम बात कर रहे हैं ये एक स्ट्रीमिंग सर्विस की जिसका नाम यूटो मिक है तो जैसे कि आप देख सकते हैं उनकी अभी का ओफिशल वबसाइट है जिसमें की इन्होंने गेम नाइन फुटी पीजी ग क्या सब्यूंसे हैं तो अब रिजड़ में की सारे के सारे अच्छे गेमस है और ये प्रैसिंग को काइंब क्या हैं आप तुटा वर्यम बंटेटा हों किना इस प्लम्सेटीश निकलि उसमें डीक हैं आप इनके अकाउंट से आप चल सकते हो वो डाटा वहाँ पर सेव हो जाएगा सेम गूगल ने भी अपना एक बनाया था गूगल सटेडा जिसको एन्वीडिया ने भी खरीद लिया है और अब एन्वीडिया सटेडा बना रहा है और उसका भी सेम फॉंक्शन रहेगा जो यह कर रहा है शायद इन्हें भी खरीद ले पता नहीं कुछ भी हो सकता है बट आप देख सकते हो कि गेम्स सेविंटीफ़ पार्टनर्स है और यह सारे के सारे मालब जो अच्छे गेम्स बनाते हैं डीप सिल्वर और एपिक गेम्स जो एपिक लेजन चल रहा है भी हो एपिक क है तो काफी सारे गेम्स है जो एलिए बनाता है और यह प्रिपल ए ऐल सiosa्ड़ वाले गीम्स है निहीं हिट मैंड हो गया ऑजयां काफी सारे गेम्स है जो यहीं बनाता है और आप देख अंगे चल ़ो मैट्तरू ला के लिए कर रहे हो या आपकी कोई टीम है जैसे आप आपके फ्रेंड्स हैं या कोई है और आप सब मिल के खरीदना चाहते हो तो भी आप कर सकते हो आप मिल के खरीद लो यह वाला अप्टू फोर यूजर वाला तो अराउंड यह 700 का पड़ेगा तो अगर कैलकुलेट करते हो और जितने गेमस आपको मिलते हैं तो अगर आप एक एक करके पैसा जमा करके भी खिर दोगे एक एक गेम कर दोगे तो भी आपके पास इतने गेम नहीं हो पाएंगे जितने आप यह कितने एक गेम को आप ज़्यादा से ज़्यादा साल बर खेलोगे उसके बद क्या होगा तो अगर आप 3000 का गेम निकला और आप 3000 का गेम खरीदने के कोशिश कर रहे हो तो साल भर के अगर आप 4 यूजर वाला प्लैन ले लेते हो और चारो को अगर equally आप डिवाइड कर लो पबजी को ही देख लो जब आया था तो काफी महंगा था और इन्होंने प्रॉमिस किया कि यह मल्टी डेवाइज भी लांच करने वाले हैं अभी तो यह आली PC पे है तो इसमें आपको GPU की जरुवत नहीं है पहला बात तो आपको कोई भी ऐसे epic desktop नहीं चाहिए 1080 Titan X ऐसा वाला नॉर्मल एक PC होना चाहिए जिसमें थोड़ा बहुत net की speed अच्छी हो 30-40 mbps की बस इतना ही चाहिए आपको और गेम उस monitor उस PC पे चलेगा आपको इस PC पे खेलना है बस तो 30-60 Hz वाला monitor भी काफी होगा जो की आपको 8-9000 में आराम से मिल जाएगा market में एक headphone चाहिए होगा अच्छा वाला जो की 12-2000 में आराम से आपको market में मिल जाएगा एक compact CPU तो आप अगर रेजन बिल्ड के साथ जाते हो maximum आपको max to max ग्राफिक काड़ अच्छा ग्राफिक काड़ के साथ 30-35 तक में आपको पूरा CPU complete हो जाएगा और keyboard mouse यह सब लेकर आपको around 50 तक में एक अच्छा कासा CPU बन जाएगा जिसमें कि आप actually PC गेम्स खेल सको और आप उतना अगर effort नहीं कर सकते तो आप कम वाला भी खेलो कोई दिक्कत नहीं है इसमें बस आपको वो उस PC से इस PC पर आपको गेम श्ट्रीम होगा ऐसा भी नहीं है कि आपके PC पर गेम है आपका hardware अच्छा चाहिए तो जिसके पास hardware नहीं है या laptop है मलब कि खेलना चाहता है अब लेकिन पैसे नहीं upgrade करने के लिए तो आप भी खेल सकते हो कोई problem नहीं है तो Google ने यह Saturday लाया था लाया क्या था बना रहा था तब तक में Nvidia वालों ने आभी बोला है कि हम अन्वीडिया वाले अपने launch event में बोला उनोंने कि हम गूगल के सार्टीडा को ले लिया है और उसको better बना के हम Nvidia का सर्टीडा बनाएंगे तो काफी अच्छी बात है जो भी है जैसा भी है देखते हैं बट इस price range में में मेरे को तो नहीं लगता कि यह Amazon वाले गूगल वाले और अन्वीडिया वाले मिलके गेमस दे पाएंगे क्योंकि इस price अब देखते हैं अगर आपको ट्राइ करना है आप 14 days का ट्रायल ले सकते हो फ्री में कोई भी गेम खेल सकते हो आप मिले कोई भी जो गेम पसंद है खेलो मन किया तो खरीद लो जैसे आपको क अब ही नहीं आई हुई है तो आपको खेलने का मन कर रहा होगा बैटल फिल्ड फाइब फायर स्टाम अभी नया वाया होगा पब जी के टक्कर में है आपको खेलने का मन कर रहा होगा जाओ खेलो खेल के देखो सारे गेमस आपको अबलेबल मिल जाएंगे तो और भी कई सा तो मैं single user वाले package में जाओंगा क्योंकि मेरे पास अभी तक कोई भी friend जुड़ा नहीं है तो मैं single user वाले per month वाले package में जाओंगा और आप इसको कभी भी cancel कर तक तो ऐसा नहीं है कि लेना ही है अर महिने चाहे तो जैसे अभी मेरे break चल रहा है, same break चल रहा है तो कोई प्राब्लम नहीं है कि आपको ले नहीं है ऐसे हर मंत तो आप फिर जब वापस आओगे तो आपकी सारी की सारी डेटा वो सेव करके रखेगा तो मैंने यूज किया हुआ है और यह मेरा दूसरा ID है जो जिससे मैं YouTube वीडियो बनाता हूँ इसलिए इसमें 14 डेस का ट्रायल दिखा रहा है तो आप ऐसा भी कर सकते हो यह है कि हम इंडियन से हैं भाई तो आप 2-3 ID बना लो Gmail की लॉग इन करो और खेलो कोई दिक्कत नहीं ह पूरा महीना निकाल लो 14 14 करके अगर आपको गेम कर गेम ही खेलना है तो 14 14 करके एक Gmail ID बनाने पांच मिनट 14 डेस केलो फिर एक Gmail ID बना और फिर 14 डेस केलो ऐसे करके आपका संबर निकल ली जाएगा यार